तो मूवी की स्टार्टिंग में हम जूलिया नाम की एक लड़की को देखते हैं, जो कि एक केटरिंग कंपनी की ओनर होती है और वो अपने एम्प्लॉय पॉल के साथ एक विलेज में मिसिस पर्च के यहाँ पार्टी को अरेंज करने के लिए जा रही होती है, जहाँ पहुँचने पर जूलिया फ्लोरा नाम की एक वर्कर से मिलती है, जो कि मिसिस पर्च के यहाँ एज अ कुक वर्क कर रही होती है। वहीं अब पॉल भी वहाँ पहुँचने पर अपना काम स्टार्ट कर देता है, जिसके दरमियान मिसिस पर्च का बेटा सिडनी वहाँ अपने डॉग पर्सी के साथ आता है और पॉल से एक बियर की बोतल मांगता है, जिस पर कि पॉल उसे एक बियर की बोतल दे देता है। वहीं इसी बीच हम पर्सी को देखते हैं, जो कि कंटिन्यूअसली वहाँ जमीन खोद रहा होता है और जब पर्सी वहाँ जमीन खोद रहा होता है तो तभी उसमें से एक इंसेक्ट बाहर निकल आता है, जिसका पीछा करते हुए पर्सी वहाँ से दूर चला जाता है। पर्सी को दूर जाता देख सिडनी भी उसके पीछे उसे पकड़ने के लिए चला जाता है। आगे हम देखते हैं कि इन सभी बातों के बाद पॉल वापस से अपने काम में लग जाता है, लेकिन जब वो अपना काम कर रहा होता है तो तभी वहाँ एक इंसेक्ट आ जाता है, जिसकी वजह से पॉल नीचे गिर जाता है और नीचे गिरते ही उसके पैर में चोट लग जाती है। वहीं जब जूलिया उसकी चोट को देखती है तो वो उसे वैन में मेडिसिन लेने के लिए भेज देती है। जूलिया के कहने पर पॉल वैन में मेडिसिन लेने के लिए चला जाता है, लेकिन जब वो वापस लौट रहा होता है तो तभी उसे रास्ते में एक गार्डन दिखाई देता है, जहां जाने पर उसकी मुलाकात मिसिस पर्च से होती है, जिनसे मिलने के बाद पॉल वहां से चला जाता है। वहीं आगे हम उस पार्टी को देखते हैं जहां अब सभी गेस्ट आ चुके होते हैं, जिनके आने पर पॉल और जूलिया सभी को बियर सर्व करते हैं। मगर जब वे ये दोनों कर रहे होते हैं तो तभी इसी बीच पॉल को वहां एक इंसेक्ट दिखाई देता है, जिसे कि वो एक ट्रे की मदद से मार देता है। आगे इन सभी बातों के बाद अब सिडनी उन्हें स्पीच देने लगता है और स्पीच के एंड होने के बाद वहां पर अचानक से एक आदमी नीचे गिर जाता है और तड़पने लगता है, जिसे देखकर वहां खड़े सभी लोग डर जाते हैं। मगर जब वे सभी उस आदमी को देख रहे होते हैं तो तभी वहां एक होल में से काफी सारे म्यूटेटेड इंसेक्ट बाहर निकल आते हैं और उन सभी लोगों पर हमला कर देते हैं, जिसके दरमियान पॉल और जूलिया को पता चलता है कि वे इंसेक्ट लोगों को स्टिंग मारकर अपनी पॉपुलेशन बढ़ा रहे हैं और जिसे भी ये स्टिंग लगता है वो जल्दी एक जाइंट वास्प को जन्म देता है, जिसके कारण उसकी डेथ हो जाती है। वहीं आगे जब पॉल और जूलिया उन सभी इंसेक्ट से बचने की कोशिश कर रहे होते हैं तो तभी एक जाइंट वास्प पॉल पर हमला कर देता है, जिसकी वजह से उससे उसकी वैन की कीज नीचे गिर जाती है। मगर इससे पहले कि वो वास्प उसे मारता, जूलिया वहां आकर उसे बचा लेती है। आगे हमें पता चलता है कि पॉल, जूलिया, मेयर, सिडनी, मिसेस पर्च और फ्लोरा ही उन इंसेक्ट के हमले से बच पाते हैं और एक घर में जाकर छुप जाते हैं, मगर उनके अलावा बाकी बचे हुए लोगों की मौत हो जाती है। वहीं अब वे सभी उन इंसेक्ट्स को देखने के बाद काफी डर जाते हैं और उनसे बचने के लिए कुछ आइडियाज सोचने लगते हैं, जिसके दौरान पॉल उनसे पूछता है कि क्या तुम में से किसी ने पुलिस के पास मदद के लिए कॉल किया था, जिस पर वे सभी पॉल का जवाब ना में देते हैं, जिसे सुनकर पॉल काफी घबरा जाता है। मगर तभी सिडनी उसे बताता है कि उसके ऑफिस में एक फोन है जिससे कि वो पुलिस से मदद मांग सकते हैं। सिडनी की ये बात सुनकर पॉल तुरंत वहां से उसके ऑफिस की ओर निकल जाता है, लेकिन जाने से पहले वो सभी से पूछता है कि क्या तुम में से किसी को stung तो नहीं लगा, तो तब वे सभी ये बताते हैं कि उनमें से किसी को भी stung नहीं लगा है। आगे हम देखते हैं कि अब पॉल, जूलिया और सिडनी पुलिस को कॉल करने के लिए ऑफिस में जाते हैं, जहां वे देखते हैं कि एक कार टेलीफोन पोल से टकरा गई है, जिसकी वजह से वहां सिग्नल नहीं आ रहे और इसी वजह से वो पुलिस को कॉल नहीं कर पाते। इसी बीच वहां विंडो में से एक सर्वाइवर अंदर आने के लिए उनसे हेल्प मांगता है, लेकिन सिडनी उन्हें उसकी हेल्प करने से मना कर देता है कि तभी इतने में वे इंसेक्ट उस पर हमला कर देते हैं और उसे मार डालते हैं, जिसे देखकर वे सभी काफी घबरा जाते हैं और बेसमेंट में छुपने का डिसाइड करते हैं। मगर जब वे सभी ये डिसाइड कर रहे होते हैं तो तभी उन्हें किचन में से किसी के चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है, जिसे सुनकर वे सभी तुरंत किचन में चले जाते हैं, जहां वे फ्लोरा और मिसेस पर्च को देखते हैं। और यहाँ हमें पता चलता है कि मिसेस पर्च को पहले ही stung लग चुका था, जिसके कारण अब उनके अंदर से भी एक जाइंट वास्प निकलता है। मगर तभी कहानी में एक ट्विस्ट आता है और हम देखते हैं कि मिसेस पर्च के साथ साथ फ्लोरा भी stung थी, जिसे देखकर वे सभी काफी बुरी तरह से डर जाते हैं और तुरंत बेसमेंट की ओर भागने लगते हैं, जहां पहुंचने पर वे सभी उन इंसेक्ट से बचने के लिए कुछ आइडियाज सोचते हैं, जिसके दरमियान हम सिडनी को देखते हैं जो कि काफी डरा हुआ होता है क्योंकि उसे भी गार्डन में stung लग गई थी, जिसके बारे में वो किसी को नहीं बताता। वहीं आगे इन सभी बातों के बाद मेयर सिडनी से पूछता है कि यहाँ पर आखिर चल क्या रहा है और इस तरह के इंसेक्ट यहाँ पर आए कैसे, जिस पर सिडनी उन्हें बताता है कि ये सब एक प्लांट फर्टिलाइजर की वजह से हुआ है, मगर उसे उस फर्टिलाइजर के बारे में कुछ नहीं पता कि वो आखिर कहाँ से आया था। लेकिन उसकी मोम ने उस फर्टिलाइजर को अपने गार्डन में रख दिया था, जहाँ पर वो लीक होकर नीचे ग्राउंड में चला गया और शायद इसी वजह से वे सभी वास्प म्यूटेटेड हो गए। सिडनी की ये बात सुनकर वे सभी उस पर काफी गुस्सा होते हैं क्योंकि उसके कारण वहाँ काफी सारे लोगों की मौत हो गई थी। वहीं आगे अब वे सभी केटरिंग वैन की मदद से वहाँ से भागने का डिसाइड करते हैं, मगर उसके लिए उन्हें उस वैन की कीज चाहिए होती है जो कि पोल से उस गार्डन में गिर गई थी।
और अब उन कीज को लाने के लिए पॉल उस गार्डन में जाता है, जहां पहुंचकर वो उन कीज को ढूंढने की काफी कोशिश करता है और फाइनली वो उन्हें ढूंढ ही लेता है। कीज मिलने के बाद पॉल जब वहां से जा रहा होता है तो तभी उसे वहां पर सिडनी का डॉग पर्सी दिखाई देता है, जिसे देखकर पॉल थोड़ा घबरा जाता है। मगर तभी पॉल पर्सी के अंदर से एक जाइंट वास्प को निकलते हुए देखता है, जिसे देखकर वो काफी डर जाता है। लेकिन इससे पहले कि पॉल वहां से भागता, वो वास्प उस पर हमला कर देता है। उस वास्प के हमला करने पर पॉल भी उसका डट कर सामना करता है और आखिर में उसे मार डालता है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अब जूलिया और मेयर को भी ये पता चल चुका होता है कि सिडनी भी stung है, जिसके बाद वे दोनों उस पर काफी गुस्सा होते हैं, क्योंकि stung होने के बावजूद भी सिडनी ने उन्हें इस बारे में कुछ नहीं बताया था। और अब जल्द ही सिडनी के अंदर से भी एक जाइंट वास्प बाहर निकलने लगता है, मगर उस वास्प के पूरी तरह से बाहर निकलने से पहले ही वहाँ पोल आ जाता है, जो कि सिडनी पर हमला कर देता है और उसे वुडन सेल्फ के नीचे दबा देता है। वहीं आगे अब वे तीनों वहाँ से बाहर निकलने के लिए रास्ता ढूंढ रहे होते हैं, जिसके दरमियान एक वास्प मेयर को पकड़ लेता है और उन्हें खाने लगता है, जिसे देखकर पॉल उन्हें बचाने की काफी कोशिश करता है, मगर वो उन्हें बचाने में नाकामयाब हो जाता है। जिसके बाद पॉल और जूलिया वहाँ से भाग जाते हैं और एक रूम में जाकर छुप जाते हैं, जहाँ जूलिया पॉल को बताती है कि अगर वो यहाँ से बच के निकल जाती है तो वो अपना बिजनेस बेच देगी और एक नॉर्मल जॉब करेगी, जिससे कि पॉल भी एग्री करता है। लेकिन इतने में ही एक वास्प उन पर हमला कर देता है, मगर अब की बार वे दोनों घबराने के बजाय उसका सामना करते हैं और उसे मार डालते हैं। उस वास्प को मारने के बाद वे दोनों उस घर से बाहर निकल आते हैं और घर से बाहर आते ही उन्हें वहाँ एक और जाइंट वास्प दिखाई देता है, जिसे देखकर वे दोनों वहाँ से भागने लगते हैं। मगर उनके भागने से पहले ही वो जाइंट वास्प उन पर हमला कर देता है और पोल को पकड़ लेता है, जिसे देखकर जूलिया उसे बचाने की काफी कोशिश करती है, मगर वो वास्प जूलिया को दूर फेंक देता है और पोल को लेकर चला जाता है। वहीं आगे हम देखते हैं कि पोल को जब होश आता है तो तब वो अपने आप को बंधा हुआ पाता है और साथ ही वो वहाँ पर सिडनी को भी देखता है, जिसे देखकर वो काफी हैरान हो जाता है, क्योंकि सिडनी को तो पॉल ने वुडन सेल्फ के नीचे दबाकर मार दिया था, मगर असलियत में वो मरा नहीं था, वो तो सिर्फ कुछ देर के लिए बेहोश हुआ था। वहीं आगे अब पॉल को वहाँ सिडनी के साथ साथ उन वास्प की क्वीन भी दिखाई देती है, जिसे देखकर वो पहचान जाता है कि वो सिडनी की मदर मिसेस पर्च है, जो कि अब भी सिडनी को कंट्रोल कर रही है। जिसके बाद वो क्वीन एक वास्प लार्वा को जन्म देती है और सिडनी से उसे पॉल के मुंह में डालने को बोलती है, मगर जब सिडनी उस लार्वा को पॉल के मुंह में डाल रहा होता है तो तभी इतने में वहाँ जूलिया आ जाती है, जो कि सिडनी के पेट में ड्रिल चला देती है, जिसकी वजह से उसकी मौत हो जाती है। और अब इसके बाद जूलिया उनकी क्वीन को भी वहाँ से भगा देती है और पॉल को लेकर वहाँ से चली जाती है। लेकिन जाने से पहले जूलिया वहाँ एक गैस पाइप को कट कर देती है, जिससे कि वहाँ पर गैस लीक होना शुरू हो जाती है।
जिसके बाद वे दोनों तुरंत वैन की ओर भागने लगते हैं और वैन में पहुंचने के बाद जूलिया एक केन को जलाकर घर के अंदर फेंक देती है, जिसकी वजह से वो पूरा घर ब्लास्ट हो जाता है। मगर पॉल और जूलिया वहां से सही सलामत निकल जाते हैं। वहीं आगे अब उन दोनों को ये लग रहा होता है कि अब सब कुछ ठीक हो चुका है, मगर तभी उसी वक्त एक जलता हुआ वास्प उन पर हमला कर देता है, जिसे देखकर पॉल काफी डर जाता है और अपनी वैन से एक पेड़ को टक्कर मार देता है, जिसकी वजह से वो वास्प मर जाता है और उसके साथ साथ अब जूलिया और पॉल भी बेहोश हो जाते हैं। वहीं थोड़ी देर बाद जब उन दोनों को होश आता है तो उन्हें वहां पर पुलिस दिखाई देती है, जो कि उनकी मदद करने के लिए वहां आई होती है। और अब उन दोनों को बचाने के बाद वहां खड़े एक ऑफिसर को वो मरा हुआ वास्प दिखाई देता है, जिसे देखकर वो थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है। मगर जैसे ही वो अपनी ऑफिसर से उस वास्प के बारे में पूछता है कि तभी आसमान से एक गाय का सर उसके ऊपर गिर जाता है, जिसकी वजह से उसकी मौत हो जाती है। और तभी हमें आसमान में काफी सारे अजीब तरह के इंसेक्ट दिखाई देते हैं। इसी के साथ हमारी मूवी यहाँ खत्म हो जाती है। तो गाइज आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट थी कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।